Hello students, welcome back to elitetutors. चलिए कंटिन्यू करेंगे चैप्टर नंबर 6 Statistics का PROBLEM SET 6, और इसमें देखेंगे सिर्फ एक क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन, और मीन पूछा है इसके अंदर, और तीनों मीडियम, अ, तीनों मेथड से करेंगे स्टूडेंट, जैसा इसके पहले वाले क्वेश्चन को देखा है। तो क्या लिखा है कि the loans sanction by a bank for construction of a farm ponds are shown in the following table. तो इस टेबल में नंबर ऑफ फॉर्म्स इतने, अ, sorry, number of farm ponds 13 ponds के लिए इतने 40 से 50,000 रुपीज़ तक का लोन सैंक्शन है। इसी तरह आगे का भी डेटा है। आपसे पूछा find the mean of the loans, loans का आपको मीन फाइंड आउट करना है, और लोन का मीन फाइंड आउट करने का मतलब आपको 1000 रुपीज़ में आपको आंसर बताना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले डायरेक्ट मेथड से शुरू करते हैं, और मैंने आपको बोला था आपको सारे मेथड्स आने चाहिए स्टूडेंट्स। तो चलिए शुरू करते हैं। अ, लिख लिया हमने डेटा, डायरेक्ट मेथड है, आप जानते हो डायरेक्ट मेथड में 4 कॉलम्स होंगे, तो 4 कॉलम यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। यहाँ पे है 1 2 3 4 5 6, एक ज़्यादा आप करोगे 1 2 3 4 5 6 7, और 4 कॉलम तो आपका एज इट इज जैसा है। फर्स्ट कॉलम आप जानते हो इससे फिल होता है, तो इसका जो हेडिंग रहेगा वो ये रहेगा, तो आप यहाँ पे लिखोगे लोन 1000 रुपीज़, और ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे लिखना है, 40 से 50, 50 से 60, 60 से 70, 70 से 80, 80 से 90 यहाँ तक। तो फर्स्ट कॉलम आउट ऑफ 4 आपका फिल हो गया। सेकेंड लास्ट कॉलम हमेशा ये जो फ्रीक्वेंसी होती है, सेकेंड वाला जो अपना डेटा होता है उसी से फिल होता है, तो इसका जो हेडिंग रहेगा वो नंबर ऑफ फार्म पाउंड पॉन्ड्स रहेगा, और उसको आप एफ आई लिखोगे, और ये जो डेटा है वो आप यहाँ पे फिल करोगे। तो ये सारे डेटा आपने यहाँ पे फिल किया। लास्ट वाला जो कॉलम है आप जानते हो कि अपने बाजू और बाजू ऐसे दोनों कॉलम पे डिपेंड होता है, उनके मल्टीप्लिकेशन को यहाँ पे लिखा जाता है। तो जब तक ये नहीं मिलेगा ये नहीं मिलेगा। और ये जो होता है वो क्लास मार्क, क्लास मार्क होता है, मतलब क्लासेस का, अ, मिड पॉइंट। जैसे 40 प्लस 50 90 होगा, 90 का हाफ करेंगे तो 45 आएगा, तो क्लास मार्क की हेडिंग रहेगा इसका। हाँ चलो एक चीज़ और है कि इसका आपको टोटल लिखना है, तो यहाँ पे टोटल आ जाएगा summation of F I, F I को टोटल के आपको 100 मिलेगा, यहाँ पे हेडिंग आ जाएगा क्लास मार्क। तो फिर से कि 50 प्लस 40 90 होगा, 90 का हाफ 45, तो यहाँ पे आ जाएगा 45। अब एक आपने सही किया है तो आपको लोअर लिमिट देखना है, 40 था 45 हुआ तो 50 है तो 55 हो जाएगा, 60 है तो 65, 70 तो 75, 80 है तो 85। तो अब लास्ट वाले का जो हेडिंग रहेगा इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन रहेगा एक्स आई एफ आई या एफ आई एक्स आई। तो आप डायरेक्ट मेथड के लिए एक्स आई एफ आई लिखिए स्टूडेंट्स, बाकी हर जगह पे आप F I D I F I U I ऐसा लिखोगे। डायरेक्ट मेथड के लिए आप एक्स आई एफ आई लिखिए। तो यहाँ पे लिखा हमने एक्स आई एफ आई, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पे आपको मिलेगा 585, 55 को 22 से मल्टीप्लाई करेंगे आपको मिलेगा 1100, 65 इंटू 2 24 आपको मिलेगा इतना, फिर 75 इंटू 36 और 85 इंटू 7।
तो यहाँ पे प्रॉब्लम डायरेक्ट मेथड में यही है कि कॉलम्स कम है लेकिन नंबर्स जो आते हैं ये ज़्यादा आते हैं। तो ये आपकी मर्ज़ी है आपको क्या पसंद है। लेकिन दूसरी बात है फिर से कि जो मेथड पूछा अगर वो मेथड में नहीं करोगे तो आपको मार्क्स नहीं मिलेगा, इसीलिए आपको तीनों मेथड आने चाहिए। तो चलिए अब इसका भी ऐड करेंगे summation of X I F I. यहाँ पे लिखेंगे summation of F X I F I. इन सभी का टोटल अगर आप करते हो तो आपको ये मिलता है। जब एक बार आपका टेबल कंप्लीट होता है तो आपको शुरुआत जो करनी होती है वो ये अपॉन ये से करनी होती है। तो ये है summation of X I F I, तो यहाँ पे लिखेंगे summation of X I F I. इसके डिनोमिनेटर में हमेशा ये दोनों का ही लिखा रहता है, तो यहाँ पे आएगा एफ आई। और फिर से मैंने आपको बताया था कि अगर ये F I F I same है तो यहाँ पे एक्स आई है तो यहाँ पे एक्स बार मिलेगा, और एक्स बार मिलने का ही मतलब मीन होता है, क्योंकि मीन का ही सिंबल जो एक्स बार है। तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट एक्स बार मतलब मीन मिल रहा है यहाँ पे। तो अब लिखेंगे इसका वैल्यू जो है six five four five six five four zero, तो यहाँ पे लिखा six five four zero upon hundred, यहाँ पे हंड्रेड लिखा। फिर यहाँ पे एक एक जीरो कैंसिल होता है और एक जीरो के ऐसे पॉइंट यहाँ से यहाँ पे आ जाएगा तो सिक्सटी फाइव पॉइंट फोर आ जाएगा, तो which is equal to sixty five point four. लेकिन सिंस लोन के बारे में मीन है तो वो थाउजेंड रुपीज़ में, तो हमने यहाँ पे लिखा थाउजेंड, और जिसको डेसिमल हटा के इंटू थाउजेंड करके मल्टीप्लाई किया तो आपको मिलेगा सिक्सटी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड। तो अब आप लिख लीजिए कि the mean of the loans is six rupees sixty five thousand four hundred. तो ये आपको डायरेक्ट मेथड से मिल गया। अब इसके बाद जो मेथड करेंगे वो है Assumed mean method. तो चलिए उससे शुरू करते हैं। Assumed mean method में आप जानते हो डायरेक्ट मेथड से एक कॉलम ज़्यादा है फाइव, और डायरेक्ट मेथड में कितना कॉलम था, चार कॉलम। तो ये डायरेक्ट मेथड का ही कैलकुलेशन है। अब वो जो एक कॉलम ऐड होता है हमेशा दो जो कॉलम रहेगा इसके, ऐसे समझिए कि फ्रीक्वेंसी के पहले वो ऐड होएगा, क्लास मार्क के बाद में ऐड होएगा, फ्रीक्वेंसी के पहले ऐड होएगा, क्लास मार्क के बाद नहीं, फ्रीक्वेंसी के पहले। इसका मतलब है कि इसके पहले ऐड होएगा। तो इसको क्या करते हैं, थोड़ा सा आगे कर लेते हैं और यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक नया कॉलम लिख लेंगे और बाकी सारा डेटा जो आप देख रहे हो ये डायरेक्ट मेथड के जैसे रहेगा। हाँ, लास्ट वाला डिफरेंट रहेगा, आप जानते हो, क्योंकि लास्ट वाला हमेशा अपने बाजू वाले दो के ऊपर डिपेंड होता है। तो एफ आई आ चुका है लेकिन इसके जस्ट बाजू वाला जो है वो नहीं है, जो यू आई रहेगा, नया सॉरी डी आई रहेगा, अज्यूम्ड मेथड में डी आई हो जाएगा। यहाँ पे हम लिखेंगे डी आई और उसका फॉर्मूला है एक्स आई माइनस ए। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे F I into D I आएगा, एफ आई डी आई. तो इसको हम बाद में चेंज करेंगे, पहले डी आई का कॉलम फिल करते हैं और उसका फॉर्मूला है एक्स आई माइनस ए। तो ए Assumed mean method है तो आपको ए अज्यूम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे इसको अज्यूम किया, क्योंकि देखिए जब one two three four five है तो टू ऊपर और टू नीचे छोड़ के जो मिडल में आ रहा है वही आप अज्यूम करिए, आपका कैलकुलेशन ईजी हो जाएगा। तो एक्स आई में से ए माइनस करना है, ए आपने सिक्सटी फाइव अज्यूम किया है और पहला एक्स आई फोर्टी फाइव है तो फोर्टी फाइव में से आपको सिक्सटी फाइव माइनस करना है, फिर फिफ्टी फाइव में से सिक्सटी फाइव माइनस करना है, फिर सिक्सटी फाइव में से सिक्सटी फाइव माइनस करना है एंड सो ऑन, फिर सेवेंटी फाइव में से सिक्सटी फाइव माइनस करना है, फिर लास्ट आपको एट्टी फाइव में से सिक्सटी फाइव माइनस करना है।
तो 45 में से 65 अगर माइनस करोगे तो ग्रेटर नंबर का साइन आएगा, स्मॉलर नंबर में से आप ग्रेटर नंबर को माइनस कर रहे हो तो आपको नेगेटिव मिलेगा माइनस ट्वेंटी। यहाँ पे भी आपको नेगेटिव मिलेगा माइनस टेन, क्योंकि 55 में से 65 माइनस कर रहे हो। 65 में से 65 माइनस करोगे आपको जीरो मिलेगा, 75 में से 65 माइनस करोगे आपको पॉजिटिव टेन मिलेगा और यहाँ पे ट्वेंटी मिलेगा। तो ये हमेशा सेम ही रहता है, आप देखते देखे रहोगे स्टूडेंट्स। तो अब देखिए, अब लास्ट वाला जो कॉलम है आप समझ रहे हो कि इसके अंदर मिस्टेक है, तो इसको क्या मिस्टेक मतलब ये तो पहले वाले का था डायरेक्ट मेथड का, तो इसको हम यहाँ से हटाएंगे और इसके जगह पे जो नया कॉलम आएगा उसमें एफ आई और इंटू डी आई रहेगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एफ आई और डी आई, और एफ आई डी आई का मतलब एफ आई ये है, डी आई ये है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो थर्टीन को माइनस ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा माइनस टू सिक्सटी, ट्वेंटी को माइनस टेन से मल्टीप्लाई करोगे आपको मिलेगा minus minus two hundred, twenty four को जीरो से मल्टीप्लाई करोगे आपको मिलेगा ट्वेंटी फोर, सॉरी जीरो मिलेगा, जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो मिलेगा। थर्टी सिक्स को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे आपको मिलेगा थ्री सिक्सटी, सेवन को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे आपको मिलेगा वन फोर्टी। अब क्या करना पड़ेगा आपको, इसका भी ऐड करना पड़ेगा, मतलब summation of F I D I को ऐड करना पड़ेगा, ये पूरे एफ आई डी आई को आपको ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे summation of F I D I, सबको ऐड करने पे फोर्टी आया। फोर्टी कैसे है मैं आपको बता रहा हूँ, टू सिक्सटी और टू हंड्रेड आपको मिलता है फोर सिक्सटी जो माइनस में रहेगा, और थ्री सिक्सटी वन फोर्टी अगर आप ऐड करोगे तो जीरो जीरो यहाँ पे जीरो आ जाएगा, सिक्स फोर टेन होता है तो जीरो वन कैरी आएगा, थ्री प्लस वन फोर और वन फाइव, तो फाइव हंड्रेड हो रहा है। तो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि आपको इन दोनों को भी प्लस करना है और इन दोनों को भी प्लस करना है, इसका प्लस नेगेटिव रहेगा, इसका प्लस पॉजिटिव रहेगा, दोनों में से जो ग्रेटर रहेगा उसी का साइन फाइनल वाले समीशन में आएगा। तो ये ग्रेटर है तो इसका साइन प्लस है तो इसका साइन भी प्लस में रहेगा, लेकिन आपको करना क्या है कि ग्रेटर में से स्मॉलर को माइनस करना है। तो फाइव हंड्रेड में से अगर आप फोर सिक्सटी माइनस करोगे तो आपको फोर्टी मिलेगा और ग्रेटर नंबर का साइन आपने यहाँ पे लिखा है तो यहाँ पे आ गया फोर्टी। तो चलिए आपका टेबल पूरा रेडी हो गया Assumed mean method का। अब फॉर्मूला लिख के हम सॉल्व करेंगे। तो सिंस यहाँ पे जगह थोड़ा कम है, इसको थोड़ा सा टेबल को मैं छोटा कर रहा हूँ स्टूडेंट्स, सारी चीज़ वही है लेकिन टेबल को थोड़ा सा छोटा कर रहा हूँ। तो चलिए टेबल को इतना छोटा कर लिया। मैंने बोला शुरुआत हमेशा क्या करोगे, पहले आप ये लिखोगे तो आपने ये लिखा, उसके नीचे आप ये लिखोगे तो आपने ये लिखा, फिर यहाँ पे एफ आई एफ आई छोड़ के ये डी आई है तो यहाँ पे डी बार रहेगा, तो इसका मतलब आपको डी बार का वैल्यू मिलने वाला है। और डी बार का वैल्यू मिलने का मतलब है कि एक्स बार का वैल्यू नहीं मिला है, और एक्स बार का वैल्यू नहीं मिला मतलब अभी तक आपको मीन नहीं मिला है। तो चलिए मीन का इसके लिए इसमें अलग से फॉर्मूला आपको यूज़ करना पड़ेगा। फिलहाल इसको सॉल्व करके डी बार का वैल्यू निकालेंगे। तो एफ आई डी आई का जो समेशन है वो फोर्टी है, तो यहाँ पे आएगा फोर्टी, फिर अपॉन ये है हंड्रेड, तो यहाँ पे आएगा हंड्रेड, एक जीरो एक जीरो ये कैंसिल हो गया, एक जीरो की वजह से ये पॉइंट यहाँ पे आएगा तो आपको मिल जाएगा जीरो पॉइंट फोर, तो आप लिखोगे which is equal to zero point four. तो डी बार आपको जीरो पॉइंट फोर मिला है, लेकिन अभी एक्स बार नहीं मिला है और एक्स बार ही मीन है। तो एक्स बार अगर चाहिए आपको मीन तो फॉर्मूला है उसका ए प्लस डी बार। तो ए है आपके पास सिक्सटी फाइव, तो आप लिखोगे sixty five plus D bar अभी आपको मिला जीरो पॉइंट फोर, तो आप लिखोगे जीरो पॉइंट फोर।
Sixty five plus zero point four, sixty five plus zero point four आपको ऐसा करना है क्योंकि इसके अंदर पॉइंट नहीं है तो यहाँ पर पॉइंट ऊपर नीचे रहना चाहिए, तो आपको मिलेगा फोर फाइव और सिक्स, सिक्सटी फाइव पॉइंट फोर। यहाँ पे हम लिखेंगे सिक्सटी फाइव पॉइंट फोर। लेकिन ये जो मिला है ये आपको थाउजेंड में मिला है और इसीलिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई करके आपको लिखना पड़ेगा सिक्स था सिक्सटी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड और फिर फाइनली आपको मीन लिखना है वापस से जैसा आपने डायरेक्ट मेथड में किया था। तो चलिए आपका direct method sorry assumed mean method भी हो चुका। अब एक मेथड और बाकी है स्टेप डेविएशन। तो ये कॉलम ही रखेंगे हम क्योंकि इसमें जो एक ऐड होने वाला कहाँ पे ऐड होएगा मैंने आपको बताया था फ्रीक्वेंसी के पहले। तो शुरू करते हैं स्टेप डेविएशन। तो स्टेप डेविएशन में आएगा टोटल सिक्स कॉलम्स। तो चलिए Assumed mean method का जो टेबल है वही ले लेते हैं। यहाँ पे इसको यहाँ पे ब्रेक करके इसको क्या करेंगे आगे से खसका देंगे और यहाँ पे एक नया टेबल ले कॉलम ले लेंगे और ये सिक्स कॉलम बन जाएगा स्टेप डिविएशन का, जिसमें से आप जानते हो लास्ट वाला कॉलम अभी भी आपका रॉन्ग है, ये जो हेडिंग है, क्योंकि एफ आई के जस्ट बाजू में जो रहेगा वो यहाँ पे आएगा, तो इसको बाद में चेंज करेंगे। तो यहाँ पे जो नया टर्म यूज होता है वो है यू आई, और यू आई का फॉर्मूला है डी आई अपॉन जी। ये सभी डी आई है, इनको सबको आपको डिवाइड करना है जी से, और जी होता है इनका डिफरेंस फिफ्टी माइनस फोर्टी टेन, या आप इनका डिफरेंस समझिए एटी माइनस सेवेंटी टेन, या आप इनका भी डिफरेंस समझिए सिक्सटी फाइव माइनस फिफ्टी फाइव या सेवेंटी फाइव माइनस सिक्सटी फाइव आपको टेन ही मिलेगा। तो सबको आपको टेन से डिवाइड करना है, zero zero cancel minus two, ten से डिवाइड किया ten ten cancel minus one, ten से डिवाइड किया जीरो रहेगा, टेन से डिवाइड किया वन रहेगा, टेन से डिवाइड किया टू आ गया। तो अब इसका मतलब है कि यहाँ पे आपको क्या करना है, F I into U I करना है। तो इसको हम क्या करेंगे, चेंज करेंगे और यहाँ पे इसका जो हेडिंग है वो लिख देंगे F I into U I. अब थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स तो माइनस ट्वेंटी सिक्स लिखेंगे, ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी तो माइनस ट्वेंटी लिखेंगे, ट्वेंटी फोर जीरो ज़ा जीरो लिखेंगे, थर्टी सिक्स वन ज़ा थर्टी सिक्स आएगा और सेवन टू ज़ा फोर्टीन आएगा। अब इसको अगर आप सॉल्व करते हो तो माइनस और मतलब इन दोनों को अगर आप प्लस करोगे तो आपको मिलेगा फोर्टी सिक्स जो माइनस में है, और इनको अगर आप प्लस करोगे तो six four ten zero one three four और ये फाइव फिफ्टी। तो ग्रेटर नंबर फिफ्टी है तो यहाँ पे जो भी साइन आएगा प्लस में आएगा। फिफ्टी में से अगर आप फोर्टी सिक्स माइनस करोगे तो आपको फोर मिलेगा, तो इसका मतलब इस पर summation of F I U I आपको मिलता है फोर। तो चलिए अब इसको कैलकुलेट करने के लिए फिर से वही होगा कि पहले आप ये लिखोगे फिर उसके नीचे ये लिखोगे। तो यहाँ पे जगह नहीं है और इसको एडजस्ट नहीं करो, डायरेक्ट नए पेज पे आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे आप summation of F I U I लिखोगे और इसके नीचे समेशन ऑफ एफ आई लिखोगे। F I F I cancel U I है तो यहाँ पे जो वैल्यू मिलेगा यू बार का मिलेगा। इसका वैल्यू आपको फोर मिला था, इसका वैल्यू आपको हंड्रेड मिला है, तो आप लिखोगे यहाँ पे four upon hundred. Four upon hundred का मतलब है कि कैसा करोगे आप, जीरो यहाँ पे पॉइंट है और यहाँ पे दो जीरो है तो दो बार पॉइंट जाएगा, एक फिर एक और, तो जीरो पॉइंट जीरो फोर हो जाएगा। तो इसका आंसर आएगा जीरो पॉइंट जीरो फोर।
अब यू बार आपको 0.04 मिला है, एक्स बार नहीं मिला, मतलब मीन नहीं मिला है, तो स्टेप डेविएशन का जो मीन का फॉर्मूला है वो है A plus U bar into G. तो ए आपका सिक्सटी फाइव था, तो आप यहाँ पे सिक्सटी फाइव लिखोगे प्लस यू बार अभी आपको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर मिला है इंटू जी, जी आपके लिए टेन था। सब आप याद रखो क्योंकि पीछे किया था अभी स्टूडेंट्स। अब इन दोनों को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे, मल्टीप्लाई कर रहे हो, डिवाइड किया था तो पॉइंट इस तरफ भागा था, मल्टीप्लाई करने का है तो पॉइंट इधर भागेगा, लेकिन एक जीरो तो एक ही बार यहाँ से आके इधर रुक जाएगा, जीरो पॉइंट फोर हो जाएगा। तो sixty five plus zero point four हो जाएगा। Sixty five plus zero point four को अगर आप ऐड करोगे तो पीछे भी ऐड किया था Assumed mean method में, तो आपको मिलेगा सिक्सटी फाइव पॉइंट फोर, और फिर से ये थाउजेंड में आया तो आप लिखोगे sixty five thousand four hundred, और फिर लास्ट में आपको सेम ही लिखना है। तो देखिए इतना ही इस वीडियो में किया है, एक ही क्वेश्चन किया है। मैं जानता हूँ आपको ऐसा लग रहा होगा कि क्यों एक क्वेश्चन किया है स्टूडेंट्स, तो जितनी जल्दी आपने ये एक क्वेश्चन को तीनों मेथड में देखा है, ये उतनी जल्दी वीडियो नहीं बना है स्टूडेंट्स। ये सारी चीज़ें जो भी टेबल वेबल का आप एनिमेशन देख रहे थे, इतनी इतनी जल्दी नहीं बना है और इसीलिए एक ही किया है। कोशिश करूँगा अगर कल हुआ तो दो, दो सम्स इस एक ही वीडियो में सॉल्व करेंगे स्टूडेंट्स। तो चलिए कमेंट्स करिए, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you very much.